अलो दोस्तों नमस्कार स्वागत आप सभी लोगों का स्टरी आईक्यू पर स्टरी आईक्यू की साथ आप लोग जुड़ चुके हैं मैं शुबं सर्धालिया एक और विशे पे एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आजूगा हूँ आप साहें तो इस्टाग्राम फेस्ब तो senior able citizens re-employment in dignity sacred इसको जो है वो नाम दिया गया है इसकी शुवात हाल ही में करी गई है विस्तार से समझेंगे क्या है ये पूरा का पूरा sacred portal I hope नाम से थोड़ा साम को समझ आ रहा होगा senior able citizens विरिष्ट नागरिक जो की able हो सक्षम हो काम करने में उनको दोबारा से employment दिया ज जार सके ये जो है इस portal का लक्षे रहने वाला है विस्तार से इसके बार में हम लोग बात करें तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो शांदार courses study IQ क्या आपके लिए available है ये courses आपको बहुत जादा help करने वाले है आपकी exam preparation में तो जल्दी से जल्दी इन exams की preparation अगर आप कर र वरिष्ठ नागरिक जो अपने लिए नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनके लिए एक portal जो है वो सरकार लेकर के आई है यहाँ पर वो सभी लोग जो senior citizens है और अपने लिए कुछ नोकरी का पाना चाहते हैं दोस्तों सुनने में बहुत आजीब लगेगा कि वरिष्ठ नागरी क senior citizen है उनको नोकरी क्यों करने है लेकिन आप जानते हैं सामाज के अंदर जो हालात बने हुए हैं आज nuclear family system और घरों के अंदर जो जिस तरीके से बदलता हुआ माहोल है इसमें सबसे जादा vulnerable section जो है वो बुजूर्ग लोग का है आज families जो है वो self-centric होती जा रही है अपने ब यह है कि आज बुजूर्ग माता पिता को कोई सहारा देने वाला नहीं है कोई उनके लिए बैठ करके उनसे बात करने उनको खाना तक देने को तयार नहीं है ऐसी situation में क्योंकि बुजूर्ग लोग चाहते हैं कि अगर वो सक्षम है वो इस आवस्था में है कि वो काम कर सकते है तो उनको अगर कोई चोटा मोटा या कुछ कुछ भी रोजगार मिल जाए जो को आसानी से कर सकते तो अपना गुजारा बहुत बहुत बैठर तरीके से कर लेंगे इसी चीज़ को ध्यान में रहते हो यह पोर्टल जो है वो बनाया तो Ministry of Social Justice and Empowerment के द्वारा यह पोर्टल Electronic Employment Exchange for Senior Citizens इसको हम Employment Exchange की तरह समझ सकते हैं यानि कि जिन लोगों को requirement है जॉब की वो इस पोर्टल पर रिजिस्टर करेंगे प्लस जॉब गिवर्स जो है वो यहाँ पर आगे चेक कर सकते हैं कि कोन व्यक्ति उनके requirement के अनुसार फिट है और दोनों को एक demand और supply का match जो है वो म जो है वो मनाया जाता है वृद्ध व्यक्तियों का अंतर राष्ट्री दिवस जो है वो प्रतेक वर्श एक उक्रूबर को मनाया जाता है citizens above 60 years of age can register on the portal and find jobs and work opportunities साथ वर्ष से अधिक आयू के नागरिक जो है वो इस पोर्टल पर जाके पंजी करन अपना करा सकते हैं और अपने लिए रोजगार जो है वो ठूम सकते हैं तो यहां पर उनको बहुत जादा help मिलने वाली है the employment portal will not only serve the senior citizen seeking employment but also the employer the self-help group the senior citizens gaining skills and other agencies or individuals सिरफ और सिरफ senior citizens ही नहीं जो job seekers है वो ही नहीं जो job givers भी है जो self-help groups है जिनको जरूरत है लोगों को लोगों की काम के लिए या कोई भी अन्ने agency उनके लिए यह एक बहुत important portal जो है वो रहने वाला है an amount of rupees 10 crore would be provided for funding for the platform development सरकार की ओर से 10 crore रुपे की राशी जो है वो इस platform को विकसित करने के लिए develop करने के लिए दी जा रही है उसके अलावा प्रती वर्ष अगले 5 साल तक 2 crore रुपे प्रती वर्ष जो है सरकार देगी यानि कि कुल 20 crore रुपे की लागत इसमें आने वाली है 10 crore रुपे जो है वो सरकार की ओर से इसके विकास के लिए development के लिए इस portal को बनाने के लिए दिये जाएंगे जबकि अगले 5 साल तक प्रतेक वर्ष में 2 crore रुपे साल आना जो है वो सरकार इस portal के रख रखाँ के लिए जो है वो देने वाली portal has been developed with the aim of finding ways to ensure that senior citizens live happily healthy, dignified, empowered and self-reliant life जो मैंने आपको बताया कि portal जो है वो सरकार की इस vision को practicality में बदलता है जहां पर हम चाहते हैं कि हमारे जो वरिष्ट नागरिक है वो खुशी से रहे अब अगर बुजर्ग आवस्था में अपने परिवार की और से ध्यान ना रखा जाए तो दर-बदर होना पड़े तो क्या वो बुजर्ग कभी खुश रहेंगे बिल्कुल भी नहीं पूर्टल डज नौट गैरंटी तो प्रोवाइड जॉब और इंप्लॉइम्मेंट बट विल सर्फ एज एनेबलर्स फॉर स्टेकोल्डर्स इन ओर्डर तु मीट ता मीट एंड डिसाइड दिर कॉर्स ओफ एक्शन एक चीज यहां पर ध्यान रखने की ज़रूरत है ऐसा नहीं है कि यह पॉर्टल बन गया मतलब सभी को जॉब मिलेगी गैरंटी नहीं है जॉब की यह सिरफ और सिरफ एक जॉब सीकिंग पॉर्टल जैसे आपके पास बहुत सारे पॉर्टल है जहां पे आप जॉब के लिए अप्लाई करते हैं उस तरीके से ही वरिष्ट नागर कर चेक करेंगे अगर दोनों का जो availability of skill set है senior citizen का और requirement of organization अगर वो match करते हैं तो फिर उनको job offer जो है वो दिया जा सकता है जिस तरीके से कोई भी job seeking site जो है वो काम करती है अब इसकी जरूरत क्या है देखिए बताने की I hope अवशकता नहीं है आप सबी लोग इस बात से परीचि जा रहा है लेकिन हालाज जो है वो बुजर्गों के लिए काफी जादा नरम जो है इस समय बने हुए है बुजर्गों की population जनसंख्या जो है वो निरंतर बढ़ती जा रही है परिवार के लोग या तो जान बूच करके time नहीं दे रहे है क्योंकि वो अपनी life में busy है या फि ध्यान रख सके या उनके लिए जो है वो care कर सके इस वजह से वो लोग neglected feel करते और most of the cases में वो दर बदर होने पे मचबूर हो जाते हैं इसी वजह से elderly population जो है हिंदोस्तान में increase कर रहे है इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस problem को address करने के लिए portal जो है वो शुरू किय गया है longitudinal aging study of India LASI एक study के अनुसार हिंदोस्तान के अंदर आज 120 million गुजर्ग लोग हैं लेकिन 2050 आते यह 319 million जो हो हो जाएंगे यानि कि करीब करीब 3 गुना या ठाई गुना number of elderly population जो हो हिंदोस्तान का आने वाले 30 साल में होने वाला है तो इतनी बड़ी population को sustain कर पाना जादा मुश्किल होगा until and unless वो खुद reliant बने वो अपने आपको खुद से अपने उपर निर्भर जो है वो रही परदर मोरता joint family system is declining gradually आज संयूक्ट परिवार प्रणाली जो है वो भारत से धिरे धिरे बिलुक्त होती जा रही है because of which इस वजह से elders are being exposed to lack of physical social and financial support वित्य सहायता की कमी आ रही है joint family system खतम हो गया है जैसे ही घर के बेटे की शादी होती है उसकी job लगती है वो अपने वाइफ को अपने बच्चों को लेकर के अरग हो जाता है इस तरीस वजह से माबाप जो है वो अकेले रह जाते हैं ना उनको physical support है सामाजिक सायताने और even financially भी वो लोग जो है एक तरीके से लाचार हो जाते हैं तो उनकी जरूरतों को उनकी अवशक्ताओं को ध्यान में रखते हुए एक मंच की जरूरती है अब देखिए इसा तो है नहीं कि सरकार जो है वो directly उनको जो है वो कुछ cash benefit transfer कर सके क्योंकि इसमें बहुत जारी cost जो है इसमें बहुत जरूर कर सकती है कि अगर वो सक्षम है अगर वो abled है तो उनको रोजगार के अफसर मिल सकें इसलिए इस तरीके के portal जो है वो बनाए जा रहे हैं अब अगर दादा जी है या कोई और अडोसी पडोसी है तो वो उसके बाद भी physically fit रहते हैं वो desk job कर सकते हैं और क्यूंकि उनके पास years of experience है तो वो बहुत अच्छे से कारे जो है वो कर सकते हैं इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए सरकार जो है ये portal को launch कर रही है तो काफी ज दोस्तों sacred portal जिसको हाली में launch किया गया है I hope हमको ये article जो है वो समझ में आया होगा UPSC, CSC, civil services के अगर आप तयारी कर रहे हैं तो pre plus means के लिए मारे बहतरी smart courses available है studyiq.com पर जाकर के ये studyiq app को download करके आप इन courses में enroll कर सकते हैं ये बहुत जादा help आपको करेंगे आपकी exam preparation में तो definitely in courses में enroll कीजिए थैंकियो very much दोस्तों all the best keep working hard bye bye take care जै हिंद